नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशुतोष और आप सुन रहे हैं हॉरर पॉडकास्ट आशुतोष के साथ। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए तीन कहानियां लेकर आया हूं, गांव की सच्ची और बेहद डरावनीकहानियाँ। लेकिन कहानियां शुरू करने से पहले आप सभी दोस्तों से एक निवेदन है कि अगर आपको यदि मेरी कहानियां पसंद आती है तो जी भरकर लाइक करें, और जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले। और हाँ, आपके पास कोई ऐसी मजेदार सत्य घटना है तो हमारा व्हाट्सएप लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आज की पहली कहानी संदीप जी ने भेजी है, जो मेरे सब्सक्राइबर भी है, और मैं उन्हीं के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको उनकी ये सच्ची घटना सुनाने जा रहा हूँ। तो चलिए आज की पहली कहानी शुरू करते हैं। दोस्तों, मेरा नाम संदीप चौरसिया है और मैं राबर्ट्सगंज सोनभद्र उत्तर प्रदेश का रहने वाला हूँ, और मैं आज यहाँ आपके साथ एक अनुभव शेयर करने जा रहा हूँ। ये घटना मेरे साथ तो नहीं हुई थी, पर मैंने अपनी आंखों से देखी थी। हुआ यूं था कि हमारे गांव में एक प्रथा है कि दिवाली के दिनों में हमारे यहाँ सुबह सुबह चार बजे ही दिन की शुरुआत होती है।
मतलब सबसे पहले लोग नहा धोकर आंगन में दीप जलाया करते हैं और उसके बाद लक्ष्मी गणेश मूर्ति का सब अपने अपने घरों में पूजा वगैरह करते हैं।
और जिस दिन ये भयानक घटना हुई थी वह दिवाली का पहला दिन था। रात के दो या ढाई बज रहे थे। ये घटना उन दिनों की है जब गांव के लोग रात नौ बजे ही सो जाते थे, क्योंकि उन दिनों टीवी वगैरह नहीं था, मतलब आज के जैसा तब कुछ भी नहीं था। और जल्दी सोने के कारण तीन चार बजे तक लोगों की नींद भी पूरी हो जाती थी। तो मेरी आदत थी कि मैं सुबह जल्दी उठकर पढ़ाई करता था। उस दिन रात के दो ढाई बजे के करीब मुझे टॉयलेट लगी और मेरी नींद खुल गई। वो घर तीन कमरों का था। सबसे पहले कमरे में अनाज और खेती वगैरह का सामान रखा जाता था। दूसरे कमरे में मैं और मेरे चाचा का लड़का हम एक साथ पढ़ाई करते थे और वहीं पर सोते थे। और तीसरा कमरा असल में रसोई घर था, लेकिन चाचा चाची वहीं पर सोया करते थे। घर के बाहर एक बड़ा सा आंगन था और घर के आंगन के दाईं तरफ एक गौशाला था। गौशाला यानी हमारे यहाँ जहाँ गाय और बैलों को बांधा जाता है। तो हमारे गौशाला में भी एक बैल, एक गाय और एक भैंस को बांधकर रखा जाता था। और इसी के साथ हमारे आंगन में एक बल्ब हमेशा जलता रहता था ताकि जानवरों पर हम ध्यान रख सके। मैं बीच रात उठा और वही बाहर आंगन के आगे अंधेरे में जाने लगा कि तभी मुझे हमारे बैल की आवाज सुनाई दी। अब जानवर इतने होशियार होते हैं कि आपकी छोटी सी आहट को भी पहचान जाते हैं। उन्हें पता चल गया था कि मैं घर से बाहर आया हूं, लेकिन मैं वैसे ही आधी नींद में आगे रास्ते पर जाकर टॉयलेट करने के लिए खड़ा हो गया। अब वहां तक लाइट इतनी ज्यादा नहीं पहुंच रही थी, बाकी सब अंधेरा था। मैंने वहां टॉयलेट वगैरह किया और कमरे में जाने के बजाय मैं पास ही उन जानवरों के गौशाला में घुस गया। अब मुझे जरा भी अंदाजा नहीं था कि मेरे पीछे क्या था। मैंने सोचा था कि थोड़ा चारा वगैरह डालकर यहाँ से चला जाऊंगा। जब मैं वहां गया और नीचे झुका तो मैंने देखा कि आंगन के बीचों बीच कोई औरत खड़ी थी। अब जो गौशाला था वो भी पक्की दीवार का नहीं बना था, घास फूस, बम्बू और पेड़ों की लकड़ी से बना था, जैसे कोई झोपड़ी होता है।
और उसी घास के बीच में से मुझे वो औरत दिखाई दे रही थी। मैं एकदम से खड़ा हो गया और मैंने फिर से देखा तो वो औरत घर के सामने देख रही थी। मैं वहीं बैलों के बीच नीचे बैठ गया और छुपकर उसे देखने लगा कि यह औरत आखिर कौन है और यहाँ क्या कर रही है। वो औरत कुछ देर वहीं खड़ी रही और वहां खड़े होकर वो यहाँ वहां देख रही थी। उसके बाद वो घर के दरवाजे के पास चली गई। मैं उसको गौशाला से इसलिए छुपकर देख रहा था क्योंकि मैं जानता था कि वह हमारे गांव की नहीं है, मतलब हमारे जान पहचान के नहीं है। और उस वक्त मैंने देखा कि उसके शरीर पर कपड़े थे, वो एकदम से बदल गए और दरवाजे के पास जाकर उसने दो तीन बार दरवाजा खटखटाया। अब सच कहूं तो जब उसने चाचा चाची के कमरे का दरवाजा खटखटाया था तो मैंने ये सोचा कि मेरा नसीब अच्छा था कि उसने हमारे कमरे का दरवाजा नहीं खटखटाया, क्योंकि वहां हमारे कमरे का दरवाजा अंदर से खुला था, मैंने उसे बस खींच लिया था और अगर कोई उसे थोड़ा भी धक्का दे देता तो पूरा खुल जाता। उस औरत ने दो तीन बार फिर से दरवाजा पीटा। अंदर से चाची की आवाज आई, कौन है? अब चाची ने जब सवाल किया तो बाहर खड़ी उस अनजान औरत ने भी कहा, अरे रोशनी उठो तो दिया नहीं लगाना है क्या, और मुझे थोड़ा तेल भी चाहिए था तो थोड़ा तेल भी दे दो। अब इस बात को सुनकर मेरे होश उड़ गए कि इसको चाची का नाम कैसे पता है और अभी तो रात के दो ढाई बज रहे हैं और इतनी रात को कौन तेल मांगने आता है, ये तो कोई पहचान की भी नहीं लगती। अब मेरे दिमाग में कुछ और ही चल रहा था कि अगर चाची ने दरवाजा खोल दिया तो फिर क्या होगा। मैं तो सोच रखा था कि कुछ हुआ तो मैं जोर जोर से चिल्लाना शुरू कर दूंगा। और तभी अंदर से फिर से मुझे आवाज आई, रुको बस दो मिनट, देती हूँ। अब चाची अंदर उठकर कुछ खोज रही थी क्योंकि मुझे बर्तनों की आवाज भी आ रही थी, लेकिन मुझे वो दो मिनट दो घंटे जैसा लगने लगा था क्योंकि आगे क्या होने वाला था कोई अंदाजा नहीं था और मुझे पता ही नहीं था कि मेरे दिमाग में क्या क्या चल रहा था।
कभी मैं देखकर डर जाता तो कभी सोचने लगता कि अगर किसी जानवर ने थोड़ी भी आवाज की तो वो सीधे यहाँ आ जाएगी।
चाची के रूम में अंदर कुछ खबर खबर चालू थी। उस औरत ने फिर से रोशनी चाची को आवाज दी, अरे जल्दी करो, मुझे जल्दी जाना है, अपनी तैयारी भी तो करनी है।
horrorstories इन हिंदी में आप सभी का स्वागत है।
एक बार दरवाजे के पास जाकर चाची ने फिर उससे कहा, अरे बस दो मिनट रुको, और फिर मुझे भट से कुछ आवाज आने लगी।
दोस्तो, अगर आप लोग इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जाकर हमारी दूसरी कहानियाँ ज़रूर देखें और सुनें, आप लोगों को बहुत मज़ा आएगा।
चाची अंदर कुछ खोज रही थी, इस चक्कर में चाची के हाथ से कुछ नीचे गिर पड़ा और उस भट की आवाज से चाचा की नींद उड़ गई।
साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा इंस्टाग्राम का लिंक है।
नींद टूटी तो उन्होंने जोर से चिल्लाते हुए पूछा, तुम इतनी रात को क्या कर रही हो? तब चाची ने उन्हें कहा, आज दिए जलाने हैं ना तो कोई तेल मांगने आए हैं। कल आपने जो तेल लाया था वो कहाँ रखा है, कहीं मिल नहीं रहा। चाचा ने पूछा, इतनी रात को कौन आया है तेल मांगने? तब चाची ने बोला, पता नहीं, होगा कोई काम किसी को। और तब चाचा जी को बहुत गुस्सा आ गया और उन्होंने चिल्लाते हुए कहा, अरे दिमाग ठिकाने पर है या नहीं? रात के ढाई बज रहे हैं और किस पागल को तेल चाहिए? अब औरत बाहर खड़े होकर ये सब सुन रही थी और बार बार यहाँ वहां देख रही थी। और तब उसने अजीब आवाज में कहा, दरवाजा खोलती है या नहीं?
जल्दी दरवाजा खोल वरना ठीक नहीं होगा, उसने गुस्से में चिल्लाकर कहा और मैं समझ गया कि यह कोई साधारण औरत नहीं है, कुछ और ही है। और तब उसने जोर जोर से दरवाजा पीटना शुरू कर दिया। मेरी तो हालत खराब हो गई। उसकी इस हरकत से मेरे चाचा की लड़की की भी नींद टूट गई थी और उसने दरवाजा खोल दिया, पर बाहर एक डरावनी औरत को देख उसने दूसरे पल ही दरवाजा बंद कर दिया। अब चाचा जी भी होशियार थे, उन्होंने अंदर से ही उसे जोर जोर से भगवान का नाम लेकर जाने के लिए कहना शुरू किया। उन्होंने कुछ बर्तन लिए और उसे बजाते हैं वह कहने लगे कि तुझे भगवान शिव जी की सौगंध है, निकल जाओ यहाँ से, भगवान राम जी की सौगंध है, चली जाओ, तुम्हें श्री हनुमान जी की सौगंध, भाग जाओ यहाँ से वरना ठीक नहीं होगा। और वह ऐसा ही कहते रहे। तब वह औरत गुस्से में वहां बाहर खड़े खड़े अपने पैर पटकती रही और जोर जोर से पैर पटक रही थी कि कुछ देर में वहां एक बड़ा सा गड्ढा बन गया। तो आप समझ सकते हैं कि वो कितनी ताकत से पैर पटक रही थी। फिर ऐसे ही पैर पटकते हुए और वहां से पीछे हटने लगी और पीछे हटते हुए अंधेरे में कहीं गायब हो गई। अब कहाँ गई, किधर गई, मुझे पता ही नहीं चला, क्योंकि मैं जहां छुपा था वहां से देख नहीं पा रहा था। बस मन ही मन में भगवान से प्रार्थना किए जा रहा था कि कहीं वो यहाँ ना आ जाए। अब उसके जाने के बाद भी मैं बाहर नहीं गया, मेरे में हिम्मत ही नहीं हो रही थी, इसलिए मैं वहीं छिपकर बैठा रहा। करीबन 20 मिनट के बाद चाचा जी ने दरवाजा खोला। उन्होंने उस वक्त अपने पूरे शरीर पर भस्म जैसा कुछ लगा रखा था और वो बाहर आकर आंगन में खड़े होकर फिर से जोर जोर से चिल्लाने लगे कि अगर तू यहाँ कहीं छुपी है तो यहाँ से चली जाओ, नहीं तो तेरा सर्वनाश हो जाएगा। उनके हाथ में हनुमान जी की तस्वीर भी थी, लेकिन वहां कुछ भी नहीं हुआ। तो मैं भी कुछ गौशाला से निकलकर दौड़कर ही उनके सामने चला गया। कुछ अचानक बाहर आता देख वो थोड़ा डर गए और दौड़कर पीछे जाने लगे। पर मैंने उन्हें आवाज दी और कहा, अरे चाचा जी, मैं संदीप हूँ। और तब उन्होंने मुझे देखा और शांत हो गए। फिर चाचा का लड़का भी बाहर आया और हम सब रसोई घर में चले गए। और जब हम अंदर गए तब कहीं मेरी जान में जान आ गई और फिर मैंने चाचा जी को वह सारी बात बताई जो मैंने बाहर देखी थी। वह औरत, उसका रूप बदलना और उसका वह भयानक अवतार। अब मेरा मानना यह था कि असल में वो मुझे ढूंढते हुए मेरे पीछे आई थी, पर शायद उसे पता ही नहीं चला कि मैं घर में नहीं जानवरों के गौशाला में चला गया हूँ। सच में उस दिन मेरा नसीब अच्छा था और हमारे जानवर बच गए थे, जिन्होंने कोई आवाज नहीं की थी, और शायद उस रात उन्होंने ही मुझे बचा लिया था। तो दोस्तों, ये थी आज की पहली कहानी। आइए अब दूसरी कहानी सुनते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम श्याम है और गांव में लोग मुझे गुड्डू कहकर बुलाते हैं। मैं ट्रक ड्राइवर तो नहीं हूं, लेकिन मुझे ट्रक चलाना आता है। मेरे पिताजी किसी जमाने में ट्रक चलाया करते थे तो तभी मैंने उनसे सीख लिया था, लेकिन मुझे गाड़ियां चलाने का इतना शौक नहीं था। मैं बस अपनी खेती बाड़ी में खुश था।
वहीं गांव में मेरा एक दोस्त था राघव, उसका अपना एक ट्रक था। तो कभी कभी जब उसे दूसरा कोई काम होता तो मैं उसका ट्रक चला दिया करता था। एक दिन ऐसे ही उसने मुझे नागपुर से कुछ मशीन लाने के लिए कहा। इससे पहले मैंने कभी इतना दूर का सफर नहीं किया था। मैंने पहले तो उसे मना कर दिया, लेकिन राघव ने उस काम के लिए मुझे पैसे देने का वादा किया, उसके लिए मशीन जरूरी थी। मेरी पत्नी ने भी कहा कि एक दिन का तो काम है, थोड़े पैसे भी मिल जाएंगे और इसमें बुरा क्या है, और इसलिए फिर मैं मान गया। मुझे अमरावती से नागपुर जाना था। अब जैसा उसने मुझे बताया था, मैं उसकी बताई हुई जगह पर दोपहर करीब एक डेढ़ के आसपास पहुंच गया। अब मुझे अंदाजा था कि शायद दो तीन घंटे का काम है, मशीन गाड़ी में लोड हो जाएंगी और मैं यहां से निकल जाऊंगा। मशीन ज्यादा बड़ी तो नहीं थी, यही कोई चार फीट की होगी, लेकिन बहुत भारी थी और उसे गाड़ी में चढ़ाने के लिए क्रेन मंगवाई गई। लेकिन जो क्रेन मैंने बुक किया था उसे आने में और एक मशीन को चढ़ाने में ही बहुत देर हो गई थी। मतलब मुझे दो मशीन ले जानी थी और सिर्फ एक मशीन चढ़ाने में रात के साढ़े ग्यारह बज गए थे। दूसरी मशीन तो अभी बाकी थी, बहुत रात हो गई थी। मुझे वहां रुके हुए करीब दस घंटे बीत चुके थे। बहुत ज्यादा भूख भी लगी थी। लगा था कि मशीन दो तीन घंटे में लोड हो जाएगी और मैं वापस निकल जाऊंगा, लेकिन इंतजार करते करते दस घंटे बीत चुके थे और मैंने कुछ खाया भी नहीं था। मैंने वहां बाहर जाकर भी देखा पर वहां कोई कैंटीन, कोई दुकान नहीं थी। जब साढ़े ग्यारह बजे तो मुझे समझ आ गया कि अब दूसरी मशीन लोड होने में दो तीन घंटे और लग जाएंगे। तो मैंने वहां के मैनेजर से कहा कि दस घंटे से यहीं बैठा हूं, मुझे बहुत ज्यादा भूख लगी है, कुछ खाने को मिल जाता तो अच्छा होता। मैनेजर मेरी बात समझ गया और तुरंत कुछ खाने के लिए लाने चला गया, पर कुछ दस मिनट बाद भी खाली हाथ वापस आया और वापस आकर उसने मुझे कहा, अरे माफ करना, एक्चुअली शिफ्ट होने के कारण मुझे आपके खाने का ध्यान ही नहीं रहा और अंदर कैंटीन भी बंद हो चुका है, आज कुछ भी नहीं बचा है, आप चाहे तो मेरा मोटरसाइकिल लेकर चले जाइए। बाहर के रास्ते से थोड़ा पीछे चले जाओगे तो सात से आठ किलोमीटर पर एक ढाबा है, चौबीस घंटे खुला रहता है, आप वहां आराम से खाना खाकर आइए, तब तक मैं यहाँ का काम खत्म करता हूँ। अब मुझे भूख बहुत ज्यादा लगी थी और मैं खेतों में काम करने वाला आदमी हूँ, तो ऐसे में मुझे भूख बर्दाश्त नहीं होती। मैंने उसकी बाइक की चाबी लिए फिर वहां से निकल पड़ा। तीन चार किलोमीटर जाने के बाद मैंने रास्ते के किनारे एक लड़के को बैठे हुए देखा। यही कोई आठ से दस साल का लड़का रहा होगा, उसके आसपास कुछ भी नहीं था, पीछे बस एक बड़ा पेड़ था। तो मैं उससे बीस से तीस मीटर दूरी बनाकर गाड़ी को रोककर वहीं खड़ा रहा और उसे देखने लगा कि यह लड़का इतनी रात को यहाँ क्या कर रहा है। वो लड़का अपने सिर को घुटने में छुपाए और अपने दोनों हाथों से अपने घुटनों को लपेटकर बैठा हुआ था। मैंने उसे वहां से आवाज लगाया, क्या हो गया, घर छोड़कर भागा है क्या? उस पल मुझे बस उस लड़के की हंसने की आवाज सुनाई दी, लेकिन उसने अपना सिर उठाया था। मुझे थोड़ा अजीब लगा और मैंने फिर पूछा, अरे पागल है क्या, मैं तुझे कुछ पूछ रहा हूं और तू हंस रहा है।
आगे कहीं जाना है तो बोल दे, छोड़ दूंगा। मेरी इस बात पर उसने एकदम से अपना सिर उठाकर देखा। उसने गर्दन भी ऐसे झटके से उठाई जैसे कोई उल्लू अपनी गर्दन घुमाता है। मुझे पहले तो उसकी इस हरकत से डर ही लगा। चेहरे पर एक भयानक मुस्कान के साथ उसने मुझसे कहा, मुझे जाना है। मैंने फिर पूछा, कहाँ जाना है? मुझे मेरे घर जाना है। तो बता सही जवाब, यहाँ पर तुम्हारा घर कहाँ है? उसने फिर वैसे ही कुछ अजीब सा अटपटा सा जवाब दिया, उधर है मेरा घर। पर ऐसा कहते हुए उस लड़के ने पीछे अंधेरे में कहीं इशारा किया। मैंने बाहर देखा तो दूर दूर तक मुझे कुछ दिखाई नहीं दिया, तो मैंने उसे कहा, यहाँ से तो वहां का कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है, वहां जाने का रास्ता भी नजर नहीं आ रहा, लेकिन अंधेरे में इशारा करता रहा। मैंने फिर से उससे पूछा, क्या इसी रास्ते पर आगे का रास्ता है जो तुम्हारे घर तक जाता हो? उसने अपनी गर्दन सिर्फ हाँ में हिलाया और वो एकदम से खड़ा हो गया। खड़े होते उसने पूछा, क्या तुम छोड़ दोगे मुझे? अब सच कहूं तो मैं उसे नहीं ले जाना चाहता था, क्योंकि उसका व्यवहार मुझे बहुत अजीब लग रहा था, लेकिन मैंने सोचा कि शायद दिमागी मरीज होगा और शायद कहीं खो गया होगा, वरना कौन लड़का ऐसे रात में ऐसे सुनसान रास्ते में बैठता है। तो थोड़ा सोचकर मैंने उसे गाड़ी पर बैठने के लिए कहा। अब वो लड़का छोटा था तो आराम से साइलेंसर पर पैर रखकर मेरे पीछे बैठ गया और मैं गाड़ी को आगे बढ़ाने लगा। अब उसके बाद हुआ ये कि नॉर्मली जो छोटे बच्चे होते हैं वो आपके पीछे से पेट से लिफ्ट या फिर कंधे को पकड़कर कर बैठते हैं, तो वो भी मेरे कंधे को पकड़कर बैठ जाता है। पर थोड़ी दूर जाकर मैंने महसूस किया कि उसके हाथ मेरे गले पर था। मेरी गर्दन को उसने ऐसे पकड़ रखा था जैसे वो मेरा गला दबाना चाहता हो। जैसे ही मुझे एहसास हुआ मैंने बाइक वहीं पर रोका और उसके हाथ को झटक कर उसे कहा, क्या कर रहा है तू, सच में पागल तो नहीं? और मुझे पीछे से बस उसके हंसने की आवाज सुनाई दी। मैंने फिर से गाड़ी स्टार्ट किया और आगे जाने लगा और सोचा कि जल्दी से इसे कहीं छोड़ दूंगा और यह झंझट खत्म हो जाएगी। लेकिन थोड़ी दूर जाकर एक घने पेड़ के पास मेरी गाड़ी एकदम से अपने आप ही रुक गई। जैसे कोई गाड़ी का स्पीड धीरे धीरे कम करके रोकता है, ठीक वैसे ही मेरी बाइक एकदम से बंद हो गई। मैं तो सोच में पड़ गया, वहीं खड़े होकर बाइक को किक मारने लगा। तभी लड़के ने पीछे से मुझसे कहा, ये जो है ना, ये मुझे बहुत पसंद है। वहीं पास में एक बड़ा सा पेड़ था, मैंने उस पेड़ की तरफ देखा भी नहीं और न ही उसकी बात का कोई जवाब दिया। उसने फिर मुझे कहा, क्या तुम मेरे साथ वहां पर चलोगे, मैं तुम्हें बहुत सारी इमलियां दूंगा। मैं फिर भी चुपचाप गाड़ी को किक मारता रहा। अंधेरे में मुझे ज्यादा कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। गाड़ी की हेडलाइट किक के साथ जल उठती और फिर बुझ जाती। कुछ देर बाद उसने फिर वही बात दोहराई, चलो मेरे साथ उस पेड़ के पास, ये मेरा पसंदीदा पेड़ है, मैं यही खेलता रहता हूँ। अब मुझे उस पर बहुत गुस्सा आ गया और मैंने उससे गुस्से में कहा, ये गाड़ी बंद पड़ी है और तुझे मजाक सूझ रहा है, एक काम करते हैं, तू यही उतर जा और मुझे जाने दे। फिर से मेरी इस बात पर वो हंस पड़ा। कुछ देर और किक मारकर मैंने उसे कहा, अच्छा नीचे देख तो इसको क्या हुआ है।
और तब उसने मुझे कहा, अब किक मारो। अब मुझे फिर से गुस्सा आ गया। उसने फिर अजीब तरह से हंसकर मुझे कहा, मैंने कहा ना अब किक मारो। मैंने बैठे बैठे फिर से किक मार दी। असल में वो जो दिखाना चाहता था कि तेरे कहने से गाड़ी चालू नहीं होती, लेकिन हैरानी की बात यह थी कि गाड़ी अचानक से एक किक में चालू हो गई और वो फिर से पीछे बैठ रहा था। अब मुझे कुछ तो गड़बड़ लगने लगी थी। मैंने उसे कुछ भी नहीं कहा और मैं चुपचाप गाड़ी को आगे लेकर जाने लगा। आगे जाने पर एक मोड़ आ गया, मैं गाड़ी को उस मोड़ पर लेकर चला गया। मुझे फिर से कुछ अजीब आवाज आने लगी, जैसे कोई चीज जमीन पर घसीट रही हो। तो मैंने नीचे देखा तो वो जो लड़का था वो अपना एक पैर नीचे जमीन पर घसीट रहा था और उसके कारण बाइक बहुत धीमी चल रही थी। मैंने उसे कहा, अरे यार अपना पैर उठा लो, कहीं गिर गए तो खामखा हम लोगों को तकलीफ हो जाएगी। और वो फिर से हंसने लगा और तभी मेरा ध्यान दूसरी तरफ चला गया, उसका दूसरा पैर भी जमीन पर घिस रहा था। अब मेरा सिर घूम गया क्योंकि मैं जानता था कि इतने छोटे बच्चे के दोनों पैर जमीन तक पहुंच ही नहीं सकते। और उसी पल सामने देखा तो मुझे सामने वहीं पर इमली का पेड़ दिखाई देने लगा। अब मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे। वहां जाते जाते बाइक फिर अपने आप रुक गई, ठीक वैसे जैसे पहले रुकी थी। उसने मुझे फिर वही बात कही, तुम चलो मेरे साथ उस पेड़ पर, मुझे वो पेड़ बहुत पसंद है, मैं तुम्हें बहुत सारी इमलियां दूंगा। उसने फिर से कहा चलो ना, और वो फिर से हंसने लगा और जोर जोर से हंसने लगा। मैं बस चुपचाप खड़ा रहा, कुछ करने की हिम्मत नहीं थी। पता नहीं अगर मैं कुछ बोल देता तो क्या हो जाता, क्योंकि अब तक मैं जान चुका था कि मेरे साथ जो कुछ हो रहा है वो बहुत ही अजीब है और यह कोई आम लड़का नहीं है। और फिर न जाने कैसे मेरा ध्यान सामने मिरर में चला गया। मिरर में देख मेरा पूरा शरीर ठंडा पड़ गया क्योंकि उसका आकार बहुत बड़ा हो चुका था। वो किसी पंद्रह फुट इंसान जितना बड़ा हो चुका था। मुड़कर उसकी तरफ देखने की मुझमें हिम्मत ही नहीं थी। मैं समझ चुका था कि मैं किसी तरह के छलावे में फंस गया हूं, जिसके बारे में मैंने आज तक सिर्फ सुना था और सच कहूं तो मुझे पता नहीं था कि ऐसे वक्त में क्या किया जाता है। मैं बस चुपचाप रुका रहा, कोई जवाब नहीं दिया, कोई बात नहीं थी। और तब मुझे पीछे से आवाज आई, तेरा नसीब अच्छा है जो तू बच गया, तेरे पास कुछ तो ऐसा है जो मैं तुझे कुछ कर नहीं पा रहा हूं, वरना मैं कब का तुझे दिखा देता कि मैं कौन हूं और क्या कर सकता हूं। चला जा यहां से और फिर दोबारा मत आना। और उसकी बात सुनकर मैंने फिर किक मारना शुरू किया, गाड़ी चालू हो गई। और फिर मैंने इतनी तेज गाड़ी चलाई थी कि मैंने आज तक कभी नहीं चलाई थी। मैं रात में वापस नहीं गया और उसी ढाबे पर रुका रहा। और वहां जाने के बाद मैंने अपनी जेबों को अपने हाथ से चेक किया तो मेरी जेब में जो चाबी थी उस समय मां काली की तस्वीर लगी थी। सुबह जब मैं वापस गया तो वहां सब घबराए हुए थे क्योंकि उन्हें लगा कि मेरे साथ कुछ तो बुरा हुआ होगा। मैंने उन लोगों को रात वाली घटना सुनाई तो कुछ लोगों ने मुझे बताया कि वो लड़का अक्सर उसी पेड़ के पास बैठा दिखाई देता है। हर किसी को नहीं, लेकिन जिसका दिन खराब होगा वो उसे ही दिखाई देगा।
और अगर गलती से गाड़ी उसके पास रोक दी तो फिर उस आदमी को किसी भी तरह उस इमली के पेड़ के पास ले जाता है और वही उसे मार देता है। उस पर मैंने उन्हें सिर्फ इतना ही कहा कि बस माँ काली की कृपा थी जो मैं बच गया। तो दोस्तों ये थी आज की दूसरी कहानी। चलिए आज की तीसरी कहानी शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम विशाल है और यह मेरे एक दोस्त के साथ घटी बहुत ही अजीब और डरावनी घटना है। साल 2000 की बात है, हम साथ कॉलेज में थे और हमारा कॉलेज हमारे गांव के आसपास ही था। एक रात हम सभी दोस्त अपने एक रिश्तेदार की शादी में चले गए थे। नीरज का भाई था और हमारा भी दोस्त था, तो इसलिए हम सब उसके साथ थे। हम कुल मिलाकर पांच दोस्त थे। तो शादी हुई, रात भर हमने खाना खाया, पार्टी भी हुई। हमने उस दौरान थोड़ी शराब पी ली थी और सब कुछ होने के बाद यही कोई आधी रात को हम वहां से घर जाने के लिए निकले। हमारे पास दो बाइक थी और हम पांच लोग थे। एक पर तीन दोस्त बैठे ही थे और दूसरे पर नीरज और मैं, हम दोनों बैठे हुए थे। कुछ आगे जाकर एक नदी के पुल के करीब पहुंचते ही नीरज ने बाइक को रोक दिया और मुझे कहा, यार ठंड से हालत खराब हो गई है, रुक मैं टॉयलेट जाकर आता हूँ, आगे गाड़ी तुम चलाना। मैंने उसे कहा ठीक है, तुम हल्का होकर आओ। मेरे बाकी दोस्त भी रुक गए और सब यहाँ वहाँ टॉयलेट कर रहे थे, लेकिन यह अकेला था जो आगे झाड़ियों में किसी पेड़ के पास चला गया था और जो कि हमें दिखाई भी नहीं दे रहा था। अब जाकर दो मिनट हो गए थे, फिर चार मिनट हो गए, लेकिन वो बाहर ही नहीं आया। दस मिनट बाद हमने उसे आवाज देना शुरू की, मतलब हमने उसे आवाज थी और गालियां भी दी, लेकिन उसका कोई जवाब नहीं आया। तो मैंने बाकी सबको कहा कि तुम यहीं रुको, मैं जाकर देखता हूं। मुझे लगा कि कहीं वह गिर फिर तो नहीं गया होगा। मैंने वहां जाते हुए उसे आवाज देना शुरू किया, लेकिन वहां जाकर देखा तो नीरज वही एक पेड़ के पास एकदम सीधा खड़ा था। मैंने उसे कहा, अबे नीरज ऐसे क्यों खड़ा है, चलना देर हो रही है। लेकिन वो तो हिला ही नहीं। उसकी इस हरकत पर मैं उसे गाली देते हुए उसके पास चला गया और उसके हाथ को पकड़कर उसे खींचने लगा। मुझे ऐसा लगा जैसे मैं किसी मजबूत लोहे के खंभे को खींच रहा हूँ। मैं उसे एक इंच भी नहीं हिला पाया। मैंने तीन चार बार ट्राई किया लेकिन कोई हलचल नहीं। मुझे तो खुद पर ही शक होने लगा कि कहीं मुझे तो नहीं चढ़ी है। और थोड़ा बहुत कोशिश करने के बाद मैंने आखिरकार अपने बाकी दोस्तों को बुलाया। बाकी सभी दोस्तों ने भी उसे खींचने की जी तोड़ कोशिश किया, लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ा। तो हम में से एक दोस्त ने उसे दो झापड़ लगाए, तब कहीं जाकर वह होश में आ गया। मैंने उसे कहा, भी पागल हो गया था क्या तू, या जानबूझकर हमें डरा रहा था? लेकिन उसकी हालत ऐसी थी जैसे उसने बहुत ज्यादा नशा कर लिया हो। वो ठीक से चल भी नहीं पा रहा था, चलते चलते बार बार लड़खड़ा रहा था। तभी दूसरे दोस्त ने मुझे कहा, मुझे लगता है कि इसे अब नशा चढ़ा है।
इसलिए फिर मैं बाइक चलाने गया तो उसे अपने पीछे बिठा लिया, उसके पीछे एक और दोस्त को बैठने के लिए कहा ताकि वह उसे पकड़कर बैठ सके। वहां से कुछ दूर आगे जाने पर वह एकदम से मुझे कहने लगा कि मुझे बहुत भूख लगी है, मुझे मटन चिकन खाना है और मैं यहाँ से जाऊंगा नहीं, मुझे बस खाना चाहिए।
किसी भी तरह और मैं उसे समझा रहा था पर वो मेरी बात को मान ही नहीं रहा था।
तो मैंने उसे बस झूठ मूठ कहा कि बस आगे कहीं एक अच्छा सा ढाबा मिल जाएगा तो वहां हम रोक देंगे, लेकिन तब तक के लिए थोड़ा धीरज रखो। तो मेरे उस बात से वो थोड़ा शांत हो गया।
अब जबकि मैं जानता था कि उस रास्ते पर आगे कोई ढाबा ही नहीं था, लेकिन फिर भी हम आगे बढ़ते चले गए। और जैसे ही हम गांव के पास पहुंचे, खासकर उसके गांव के नदी के पास की जब हम उस नदी के पुल से गुजर रहे थे तो वह एकदम से ठीक हो गया, नॉर्मल हो गया, जैसे उसे पता ही नहीं था कि उसने क्या किया था। मैंने उसे उसके घर छोड़ा और से कहा भी कि अब घर में जाओ और जितना खाना है उतना खा ले। तो उसने मुझे कहा कि ऐसा खाना हम तो इतना खाकर आए कि मेरा पेट भरा हुआ है।
मुझे ऐसा लगा कि उसे खींचकर दो झापड़ लगा और मैंने उसे गुस्से में ही कहा, अभी थोड़ी देर पहले तो बहुत चिल्ला रहा था कि मुझे भूख लगी है, भूख लगी है, अब क्या हो गया। तो वो मुझ पर हंसने लगा और मुझे पागल कहकर घर के अंदर चला गया। मुझे भी यही लगा कि शायद उसने जानबूझकर हमारे साथ कोई मजाक किया था।
अब उसे घर छोड़कर हम बाकी दोस्त भी अपने अपने गांव चले गए।
हम सबके गांव वहां से बस दो तीन किलोमीटर दूर थे। उसके कुछ सात दिन बाद एक दिन उसके पिताजी का मुझे कॉल आया और उन्होंने मुझे कहा, अरे नीरज के बारे में थोड़ी बातचीत करनी थी। तो मैंने उनसे कहा कि कहीं, तो उन्होंने मुझे पूछा क्या नीरज को दारू सिगरेट की लत लग गई है
या कोई लड़की का चक्कर है को सच सच बता दो, हमारे घर में थोड़ा टेंशन चल रहा है।
उनकी बात सुनकर मैं भी टेंशन में आ गया, मुझे पता ही नहीं था कि वह ऐसा क्यों पूछ रहे थे,
क्योंकि हफ्ते भर से नीरज कॉलेज भी नहीं आया था। तो मैंने उन्हें बताया कि मैं खुद आपको कॉल करने वाला था,
क्योंकि हफ्ते भर से तो वह कॉलेज भी नहीं आया है। और यह बात सुनकर वह और भी चौंक गए। उन्होंने मुझे आगे बताया कि नीरज दिन दिन भर घर से बाहर रहता है,
बीच रात बाइक लेकर कहीं चला जाता है, पूछो तो कोई जवाब नहीं देता, कोई बात भी नहीं करता, बस ऐसा रहता है जैसे वो किसी नशे में है। घंटों घंटों चुपचाप कमरे में पड़ा रहता है। अगर तू दोस्त यहाँ आकर उससे बात करो तो शायद कुछ पता चल जाए। तो मुझे भी उनकी बात ठीक लगी, वैसे भी नीरज हमारा दोस्त था, शायद हमें कुछ बता देता। तो मैंने अपने बाकी दोस्तों को जमा किया और उन्हें लेकर नीरज के घर पहुंचा, लेकिन उस वक्त भी नीरज घर पर नहीं था। उसकी पिताजी ने हमें बताया कि शादी से आने के बाद सिर्फ इतना बदल गया है, पता ही नहीं चल रहा तो उसे क्या हो गया है, कोई लड़की का चक्कर है या नशा वसा करने लगा है।
वो तो आप अपनी माँ तक से बात नहीं करता है। मैंने पूछा कि पता है आपको वो कहाँ जाता है? तो उन्होंने मुझे कहा कि नहीं पता कहाँ जाता है, क्या करता है कुछ पता नहीं। कभी कभी तो एकदम से गायब हो जाता है, हमें पता भी नहीं चलता। उन्होंने कहा कि चलो चलते हैं, देखते हैं वो कहाँ गया है। तो नीरज के पिताजी ने मुझे कहा अभी नहीं, अभी रोने से कुछ फायदा नहीं है, हम रात में जाकर ढूंढ लेंगे तो शायद सच पता चल जाएगा, हम रात में ही उसका पीछा करेंगे। तुम रात को दस बजे के करीब यहाँ जाना और बाहर कहीं छुप कर है ना। तो जैसा नीरज के पिताजी ने कहा था, हम उस रात दस बजे के करीब उसके घर चले गए और वहीं आसपास छुपकर बैठ गए। उस बीच रात को नीरज बाइक लेकर निकल पड़ा और फिर हम भी चुपके से उसके पिताजी की गाड़ी में उसके पीछे निकल पड़े। लेकिन कुछ ही देर में वो कहाँ चला गया पता ही नहीं चला, एकदम से जैसे गायब हो गया हो, लगा जैसे वो अंधेरे में गुम हो गया हो और हम बस उसे खोजते रह गए। हमने उसे हर जगह पर खोजा था, करीबन ढाई तीन घंटे तक हम उसे खोजते रहे पर पता ही नहीं चला कि वो कहाँ गायब हो गया था।
और फिर आखिरकार हम उसे खोजते खोजते वापस घर की तरफ निकल पड़े और जाते जाते हमें नदी के पास एक रास्ते पर बाइक दिखाई दी और वो बाइक नीरज की थी। और जैसे ही बाइक देखी हमने गाड़ी को उससे दूर ही रोक दिया, काफी दूर, ताकि उसे पता न चल सके। और वहीं से हमने देखा तो नीरज वहीं नदी के पुल पर बैठा हुआ था।
सब कुछ बहुत अजीब था। हमने देखा कि वो अकेला ही वहां बैठा हुआ था, उसके साथ वहां कोई नहीं था और वहां बैठकर उफनते पानी में देखे जा रहा था, उस नदी के पानी में। और हम भी गाड़ी में बैठकर उसे देख रहे थे कि आखिर वो वहां बैठकर क्या करता है। और तभी अचानक से कहीं से पुलिस आ गई। उन्होंने अपनी गाड़ी हमारी गाड़ी के ठीक सामने खड़ी कर दी और वो हमसे पूछताछ करने लगे कि तुम सब लोग यहाँ क्या कर रहे हो, इतनी रात को क्या काम है तुम्हारा। या तो हमने उन्हें थोड़ा बहुत बताया कि वहाँ जो लड़का बैठा है वो इनका बेटा है और एक हफ्ते से उसके साथ कुछ प्रॉब्लम चल रहा है, हम बस देखने आए थे कि वो असल में क्या करता है, कहाँ जाता है। और जब हम ये बातें कर रहे थे तब पता नहीं क्या हो गया, नीरज एकदम से उठकर खड़ा हो गया और बीच के किनारे पर चला गया। वो देख हम सबके होश उड़ गए। हमें समझ नहीं आ रहा था कि अब आगे क्या करें, पता ही नहीं था कि उसके दिमाग में क्या चल रहा था। तब उनमें से एक पुलिस वाला संभल कर उसके पास जाने लगा और तब हम भी उनके पीछे पीछे जा रहे थे। वे मुझसे बहुत दूर खड़े थे। पुलिस वाले ने उसके करीब जाकर उसे आवाज भी दी, नीरज उतर जाओ यहाँ से, यहाँ खड़ा होना ठीक नहीं है, नदी बहुत गहरी है, ये पुल भी काफी ऊंचा है,
प्लीज मेरी बात मानो, वहां से नीचे उतर जाओ। हम उस नदी को जानते थे और यह भी जानते थे कि अगर वो नीचे गिरा तो उसके बचने के चांसेस न के बराबर है।
लेकिन नीरज ने उन्हें कोई जवाब नहीं दिया और उसके बाद उसके पिताजी थोड़ा आगे चले गए।
उन्होंने नीरज को आवाज दी, नीरज तुम ये क्या कर रहे हो, प्लीज प्लीज मेरी बात मानो, नीचे उतर जाओ बेटा।
और तभी नीरज ने पलटकर उनकी तरफ देखा और बस इतना कहा, वो मुझे लेने आए हैं और मैं उनके साथ जा रहा हूं। और इतना बोलकर वो वहां से सीधे नीचे कूद गया। कुछ पल के लिए हम वहीं जम गए, मतलब हमें समझ नहीं आया कि हम क्या करें उसे बचाने के लिए। नीरज के पिताजी तो वहीं चक्कर खाकर गिर पड़े। पुलिस ने तुरंत भागकर आगे देखा, लेकिन अंधेरे में कुछ भी दिखाई नहीं दिया। सब कुछ सामने होते हुए भी हम कुछ नहीं कर पाए। एक पल में सब कुछ बदल गया था।
फिर उस घटना के बाद उसी दिन लाश को पानी से बाहर निकाला गया, तब हमने देखा था।
उसकी लाश बहुत अजीब थी, मतलब चेहरा एकदम छितरा पड़ा हुआ था, जाबड़ा खिसका हुआ था, आंखें अंदर धसी हुई थी, नाक टूट के एक तरफ लटक रही थी, जैसे उसके चेहरे पर किसी ने घूंसे मारे हो। उसकी पूरे चेहरे का आकार बदल गया था। उस घटना को करीब एक महीना बीत गया और फिर एक दिन हम सारे दोस्त नीरज के पिताजी से मिलने चले गए। तब उसके पिताजी ने हमें बताया कि वो नीरज की जन्मपत्रिका लेकर एक देवी माँ के पुजारी के पास गए थे और उन्होंने उन्हें नीरज के साथ हुई घटना के बारे में बताया था।
उस पुजारी ने नीरज की पत्रिका और उस घटना को स्मरण कर कर उन्हें बताया था
कि नीरज को एक नहीं बल्कि एक साथ करीब करीब सात भूत ने पकड़ लिया था, जो सभी भूत नदी के पास रहते थे। और ऐसे में अगर यह पहले पता चलता तो शायद उसे बचाया भी जा सकता था, लेकिन किसी को कुछ पता नहीं चला कि नीरज के साथ आखिर हो क्या रहा था। और पुजारी जी ने उन्हें बताया कि उन सातों भूतों ने ही नीरज की ऐसी हालत की थी। वो सब एक एक कर उसके साथ खेल रहे थे और आखिर में ठीक सात दिन खेलने के बाद आठवें दिन अपने साथ लेकर चले गए।
उनकी बात सुनकर हमने एक बात गांठ बांध ली थी कि कुछ भी हो जाए, आगे से किसी भी अनजान और सुनसान जगह पर नहीं रुकेंगे। तो दोस्तों ये थी आज की तीन कहानियां। तो आपको आज की कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और हाँ, आखिर में आप सभी से फिर से एक निवेदन है कि अगर आपको मेरी कहानियां अच्छी लगती है, पसंद आती है तो हमें जरूर सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक कर दें। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले एपिसोड में ऐसे ही किसी डरावनी कहानी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।